आपका स्वागत है। क्या आप अपनी लाइफ में कुछ हासिल करना चाहते हो? क्या आप अच्छे संबंध बनाना चाहते हो? क्या आप अपनी सबसे कीमती धरोहर, आपके निजी और व्यावसायिक जीवन के लोगों का मूल्य बढ़ाना चाहते हो? क्या आप अपने भीतर छिपे leader को खोजना और उसे बाहर निकालना पसंद करोगे? अगर ऐसा है तो इस book summary को आगे सुनने, क्योंकि आगे जो जानकारी दी जा रही है, हो सकता है उसे सुनकर आपकी जिंदगी ही बदल जाए। तो अब शुरू करते हैं। अपने भीतर छिपे leader को खोजना। चार्ल्स श्वाब को स्टील बिजनेस में एक मिलियन डॉलर की सालाना सैलरी मिलती थी। इतनी मोटी सैलरी मिलने की सबसे बड़ी वजह लोगों के साथ व्यवहार करने की उनकी योग्यता थी। जरा कल्पना करें, एक मिलियन डॉलर सालाना सिर्फ इसलिए क्योंकि वे लोक व्यवहार में निपुण थे। आइए देखें कैसे। एक दिन दोपहर को श्वाब अपनी एक स्टील मिल में घूम रहे थे। उन्होंने कुछ मजदूरों को वहां सिगरेट पीते देखा, जहां बोर्ड लगा था, धूम्रपान वर्जित है। आपको क्या लगता है कि चार्ल्स श्वाब ने उस साइनबोर्ड की तरफ इशारा करके यह कहा होगा, वो क्या तुम्हें पढ़ना नहीं आता? बिल्कुल नहीं, लोक व्यवहार में माहिर व्यक्ति भला ऐसा कैसे कर सकता है? श्वाब ने दोस्ताना अंदाज में उन लोगों से बातचीत की। चलते चलते श्वाब ने उन लोगों को कुछ सिगार दिए और आंख मारते हुए कहा, ओ अगर आप इन्हें बाहर पिएंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। श्वाब ने बस इतना ही कहा। वैसे मजदूर अच्छी तरह जानते थे कि श्वाब को उनके नियम तोड़ने के बारे में मालूम था, लेकिन वे मन ही मन श्वाब से कृतज्ञ भी थे क्योंकि उन्होंने उन्हें नीचा नहीं दिखाया। चार्ल्स श्वाब एक leader थे, पद के कारण नहीं, ऊंची सैलरी के कारण भी नहीं। उन्हें leader बनाने वाली खासियत यह है कि उन्होंने लोक व्यवहार में महारत हासिल की है। जिस चीज की जरूरत है वह है leadership, ताकि वह सब हासिल करने में लोगों की हेल्प की जा सके जिसमें वे सक्षम हैं, ताकि फ्यूचर के लिए एक सपना बुना जा सके, ताकि लोगों को एंकरेज किया जा सके, गाइडेंस और ट्रेनिंग दी जा सके और सफल संबंध बनाए तथा कायम रखे जा सके। अपनी नेतृत्व शक्तियों को पहचानना सफलता की दिशा में पहला कदम है। दो, संवाद शुरू करना। अच्छी तरह संवाद करना सीखने का कोई गोपनीय नुस्खा नहीं है, लेकिन कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स जरूर होते हैं जिनमें माहिर होना आसान है। यहाँ सफल संवाद के शुरुआती कदम बताए जा रहे हैं। उन पर अमल करेंगे तो आप सफलता की राह पर चलना शुरू कर देंगे। एक, संवाद को सर्वोच्च प्राथमिकता दें। दो, दूसरों के प्रति खुला नजरिया रखें। तीन, संवाद के लिए अनुकूल माहौल बनाएं। संवाद के लिए खुलेपन और विश्वसनीय माहौल की जरूरत होती है। सफल संवाद बहुत फायदेमंद साबित हो सकता है।
संवाद विश्वसनीय संबंधों की बुनियाद पर ही बनता है। तीन, लोगों को प्रेरित करना। लोग अपने नाम को बहुत ज्यादा महत्व देते हैं। यह बात एंड्रयू कार्नेगी को बचपन में ही पता चल गई थी। बचपन में दस साल की उम्र के एंड्रयू के पास बहुत सारे खरगोश थे। दिक्कत यह थी कि कार्नेगी के पास उन्हें खिलाने के लिए कुछ नहीं था। उनके मन में एक बेहतरीन विचार आया। उन्होंने पड़ोस के छह सात बच्चों से कहा कि अगर वे हर दिन खरगोशों को खिलाने के लिए घास पत्ती लाएंगे तो वे उनके सम्मान में खरगोशों का नामकरण उनके नाम पर कर देंगे। यह योजना जादू की तरह कामयाब हुई। एंड्रयू कार्नेगी यह घटना कभी नहीं भूले। बरसों बाद उन्होंने बिजनेस में इस टेक्निक का यूज करके लाखों डॉलर बनाए। आइए देखें कैसे। वे पेंसिल्वेनिया रेलरोड को स्टील की पटरियां बेचना चाहते थे। उस वक्त जे एडगर थॉम्सन उस कंपनी के प्रेसिडेंट थे। एंड्रयू कार्नेगी ने खरगोशों वाला सबक याद रखते हुए पिट्सबर्ग में एक विशाल स्टील मिल शुरू की और उसका नाम J Edgar Thomson steel works रखा। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ। जब उसके बाद पेंसिल्वेनिया रेलरोड को स्टील की पटरियों की जरूरत पड़ी तो आपको क्या लगता है जे एडगर थॉम्सन ने पटरियां कहाँ से खरीदी होंगी? यदि आपको लोगों को प्रेरित करना है तो ऐसी भावनाएं जगाना ही leader का काम है। जैसे, हम इस काम में एक साथ हैं, हम एक टीम के सदस्य हैं, हम जो करते हैं वह मूल्यवान है, हम सर्वश्रेष्ठ हैं। यही वह शब्द है जिसमें सच्ची प्रेरणा उगती है। आप यह काम किसी भी तरीके से करें, लेकिन करें जरूर। अपनी जिंदगी में मौजूद लोगों को बता दें कि आप उनका बहुत सम्मान करते हैं और उनके काम की प्रशंसा करते हैं। उन्हें जता दें कि वे आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण हैं और आपकी दिली इच्छा है कि वे ज्यादा से ज्यादा सीखें, तरक्की करें और अपनी पूर्ण संभावना तक पहुंचे। प्रेरणा इसी को कहते हैं। किसी से जबरदस्ती असाधारण काम नहीं करवाया जा सकता। लोगों में अच्छा काम करने की इच्छा होनी चाहिए। चार, दूसरों में सच्ची दिलचस्पी का इजहार करें। इसे समझने के लिए क्यों न दुनिया में दोस्त बनाने वाले सबसे बड़े विजेता की तकनीक का अध्ययन करें। वह कौन है? आप उसे सड़क पर दौड़ते हुए देख सकते हैं। आपके दस फुट करीब पहुंचते ही वह अपनी दुम हिलाने लगता है। अगर आप रुककर उसे थपथपाते हैं तो वह उछलकर जताता है कि वह आपको कितना ज्यादा पसंद करता है और इसके पीछे उसका कोई छिपा हुआ उद्देश्य या स्वार्थ नहीं होता। वह आपको रियल एस्टेट नहीं बेचना चाहता या आपसे शादी नहीं करना चाहता। अब तक तो आप समझ गए होंगे कि वह कुत्ता है। क्या आपने कभी सोचा है कि कुत्ता ही इकलौता ऐसा जानवर है जिसे जीने के लिए कोई काम नहीं करना पड़ता? मुर्गी को अंडे देने पड़ते हैं।
गाय को दूध देना होता है और चिड़ियों को गाना पड़ता है, लेकिन कुत्ता सिर्फ प्रेम देकर ही अपनी आजीविका कमाता है। दूसरे आप में दिलचस्पी लें, यह चाहकर आप दो साल में जितने दोस्त बना पाएंगे, उससे ज्यादा दोस्त आप दूसरों में सच्ची दिलचस्पी लेकर दो महीनों में ही बना सकते हैं। बहरहाल, आप और मैं कई ऐसे लोगों को जानते हैं जो जिंदगी भर दूसरों को खुद में दिलचस्पी लेने के लिए परेशान करते रहते हैं। जाहिर है, यह तरीका जरा भी कारगर नहीं है। लोगों की आप में दिलचस्पी नहीं है, उनकी दिलचस्पी मुझ में भी नहीं है। उनकी दिलचस्पी तो खुद में है, सुबह भी, दोपहर में भी और रात को भी। दूसरे लोगों में सच्ची दिलचस्पी दिखाने से ज्यादा असरदार और पुरस्कारदायक कुछ भी नहीं है। पांच, सामने वाले के नजरिए से स्थिति देखना। जब कंपनी के अंदर यह प्रक्रिया यूज की जाती है तो इससे एक नए किस्म का संवाद होने लगता है। अगर आप अपने बॉस की रुचियों के संदर्भ में सोचना सीख लेते हैं तो इसका अर्थ है कि आप और वो एक जैसा सोच रहे हैं। आप खुला संवाद शुरू कर देते हैं। कभी भी सिर्फ अपने बारे में न सोचें, अपनी ज़रूरतों के बारे में ही न सोचें, दूसरों की ज़रूरतों के बारे में भी सोचें और सोचें कि उन्हें खुलकर बोलने के लिए प्रेरित करने और उनकी ज़रूरतों को समझने के लिए आपको उनसे कैसे सवाल पूछने चाहिए। अगर आप अपने ग्राहकों, परिवार वालों और दोस्तों के साथ ज़्यादा सफल संबंध बनाना चाहते हैं तो स्थिति को सामने वाले के दृष्टिकोण से देखना शुरू कर दें। खुद से बाहर निकलकर यह पता लगाए कि सामने वाले के लिए क्या महत्वपूर्ण है। छह, सीखने के मकसद से सुनें। दूसरों की बातें सुनने के दो बहुत अच्छे कारण हैं। एक तो यह कि इससे आप नई बातें सीखते हैं और दूसरा यह कि लोग अपनी बात सुनने वाले लोगों से खुश होते हैं। लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग जिंदगी भर इस सबक को नज़रअंदाज करते रहते हैं। हर जगह के लोगों को यह अच्छा लगता है कि दूसरे व्यक्ति उनकी बातें गौर से सुन रहे हैं। वे अच्छी तरह सुनने वाले लोगों से लगभग हमेशा खुश होते हैं और बेहतर प्रतिक्रिया करते हैं। किसी की बातें सुनना उसके प्रति सम्मान दिखाने की सबसे अच्छी तकनीकों में से एक है। यह इस बात का संकेत है कि हम उसे महत्वपूर्ण मानते हैं। यह इस बात का सूचक है वो आप जो सोचते हैं, करते हैं और जिस पर यकीन करते हैं, वह मेरे लिए महत्वपूर्ण है। अच्छा श्रोता जितनी अच्छी तरह दूसरों से अपनी बात मनवा सकता है, उतना कोई दूसरा नहीं कर सकता। भविष्य के लिए टीम बनाना। सफल टीमवर्क कोई जादू से नहीं हो जाता। यदि हम खेल की बात करें तो इसके लिए खिलाड़ियों के सहयोगी समूह की जरूरत होती है। इसके लिए एक योग्य कोच की भी जरूरत होती है। आप कुछ लोगों को सिर्फ एक साथ रखकर, चाहे वे कितने ही योग्य क्यों न हों, उनसे जबरदस्त प्रदर्शन की उम्मीद नहीं रख सकते।
सफल टीम तैयार करना एक कला है। कोच चाहे जितना महान हो, रातों रात विजेता टीम तैयार नहीं कर सकता। लेकिन आने वाले समय में जो भी leader बनना चाहता है, उसे कुछ बुनियादी कोचिंग तकनीकों में माहिर बनना होगा। ये तकनीकें बिजनेस जगत में भी उतनी ही ज़रूरी हैं, जितनी कि खेल जगत में। एक उद्देश्य का साझा एहसास कराए। मिलकर काम करने वाले लोग जबरदस्त लक्ष्य हासिल कर सकते हैं। टीम को जो चीज़ खास उछाल देती है, वह है व्यक्तिगत सदस्यों का एकीकृत या साझा सपना। दो लक्ष्यों को टीम के लक्ष्य बनाए। जब तक पूरी टीम नहीं जीतती है, तब तक दरअसल कोई भी नहीं जीतता। यह अवधारणा खेल जगत पर सबसे ज्यादा लागू होती है, लेकिन यह हर तरह की टीम के बारे में सच है। व्यक्तिगत रिकॉर्ड इतिहास की पुस्तकों के लिए तो अच्छे होते हैं, लेकिन दरअसल ये बाद की चीजें हैं। इससे ज्यादा महत्वपूर्ण है पूरी टीम का संयुक्त प्रदर्शन। तीन लोगों के साथ इंसानों जैसा व्यवहार करें। जब लोग टीम में शामिल होते हैं तो उनकी निजता अचानक गायब नहीं हो जाती। उनके व्यक्तित्व तब भी अलग अलग ही होते हैं। उनमें तब भी अलग अलग योग्यताएं होती हैं। उनमें तब भी अलग अलग आशाएं और डर होते हैं। योग्य leader उन भिन्नताओं को पहचान लेगा, उनकी कद्र करेगा और टीम के फायदे के लिए उनका सही इस्तेमाल करेगा। चार, हर सदस्य को टीम के प्रोजेक्ट के लिए जिम्मेदार बनाए। लोगों को यह महसूस करने की जरूरत होती है कि उनका योगदान महत्वपूर्ण है, वरना वे उस काम पर पूरा ध्यान नहीं देंगे जो उन्हें मिला है। प्रोजेक्ट को टीम के नाम कर दें। समूह को ही ज्यादा से ज्यादा निर्णय लेने दें। सहभागिता की मांग करें। समाधान का आदेश न ला दें। इस बात पर जोर न दें कि चीजें एक खास तरीके से ही की जाए। पांच श्रेय बांटे, इल्जाम अपने सिर लें। जब टीम अच्छा प्रदर्शन करे और उसके नाम का डंका बजे, तो टीम के हर सदस्य को इसका श्रेय देना leader की जिम्मेदारी होती है। सबके सामने पीठ थपथपाना, बोनस, कंपनी की पत्रिका में लेख, प्रशंसा चाहे जिस रूप में हो, वह हर सदस्य तक पहुंचनी चाहिए। छह टीम का आत्मविश्वास बढ़ाने के हर अवसर को लपक ले। महान leader टीम में दृढ़ता से विश्वास करता है और हर सदस्य के सामने यह बात जाहिर भी करता है। सात जुड़े और जुड़े रहें। यह नीति टीम की बुनियाद वाले नए संसार में काम नहीं करती। शक्तिशाली leader को टीम के सदस्यों से जुड़ना होगा और जुड़े रहना होगा। कल्पना करें कि leader एक व्यस्त एयरक्राफ्ट कैरियर का कमांडर है जो डेक पर खड़ा हुआ है। हवाई जहाज आ रहे हैं, कुछ जा भी रहे हैं। जहाज को दिशा में बने रहना है और साथ ही हमले से भी बचना है। उसे इन सारी चीजों के बारे में एक साथ सोचना पड़ता है। आठ मार्गदर्शक बने। आप किस तरह बेहतर बनना चाहेंगे? आप अपने कैरियर को यहाँ से आगे कहाँ ले जाना चाहते हैं?
आप किस तरह की नई जिम्मेदारियां लेना चाहेंगे? ये सारे सवाल पूछना leader के रूप में आपका काम है। आपके पास जितना भी ज्ञान और अनुभव है, उससे लक्ष्य हासिल करने में टीम के सदस्यों की मदद करना भी आप ही की जिम्मेदारी है। इन कुछ सिंपल टेक्निक्स का यूज करके अपनी टीम को सफल होते हुए देखें। leader जो सबसे बड़ा पुरस्कार हासिल कर सकता है, leader जो सबसे बड़ी विरासत छोड़ सकता है, वह है योग्य, आत्मविश्वास से भरे और सहयोगी लोगों की टीम, जो खुद नेतृत्व करने के लिए पूरी तरह तैयार हों। टीम के खिलाड़ी ही आने वाले कल के लीडर्स हैं।